क्या आप लोगों को पता है कि 400 महिलाओं की नाश्ते नाश्ते मौत हो गई और एक बार एक जहांज के सभी कुरूप मेंबर की अचानक से मौत हो गई आज हम इस वीडियो में कुछ ऐसे रहस्तों के बारे में बात करेंगे जिने जानके आप दंग रह जाएंगे तो चलो शुरू करते हैं वीडियो दुनिया में कई सारे रहस्ते आज भी अन्सुल्जे हैं जिने आज तक कोई सुल्जा नहीं पाया विग्यानिकों ने कुछ रहस्तों से परदा हटा तो लिया लेकिन दुनिया के कुछ रहस्ते जनक चीजों से आज भी कोई परदा नहीं अटा पाया इसलिए हम आज इस वीडियो में बात करेंगे उन रहस्यों के बारे में जो लोगों के लिए आज भी अभुज पहली बनी हुई है मिस्ट्रि नमबर फॉर धानसिंग प्लेइंग ओफ फिप्टी आटन साल 1518 में गर्मियों के दिनों में सहर स्टाइबर्क्स में एक महिला ने सड़क पर नाचना शूरू कर दिया पूरा दिन और पूरी रात वह नाचती रही इसी बीच एक हपते के बितर ही 34 दूसरी महिलाओं ने भी उस महिला के साथ नाचना शुरू कर दिया उनको नाचते हुए देखकर ऐसा लगता है कि उनके अंदर किसी बुरी आत्मा का वास हो गया नाचने का नाचते कोई बड़ी वज़े थी और नहीं कोई ऐसा खास मुका जिस पर नाचा जा सके एक महिने के बितर ही नाचने वाले महिलाओं की संक्या 400 के पास पहुंच गई इसके बाद धार्मिक प्रोहिस से लेकर वेगानिक तक बुलाए गए नाचते नाचते कई महिलाओं की हालत खराब होने लगी यहां तक की महिलाओं की नाचते नाचते मोत भी होने लगी इसके बाद उनके लिए स्टेज बनाए गए और अलग से होल बनाया गया सबी लोगों का ऐसा मानना था कि डांस कर रही महिलाओं की स्थिति में तब ही बदलाव आएगी जब वहें दिन रात नात पाएंगी इस गटना के पीछे इल तरह की थियोरी दी गई जहर, LPC, सामुईत, मानसिक बिमारी भी बताई गई लेकिन फिर भी 83 गटना का आज तक कोई संसोधन जवाब नहीं मिल पाया साल 1947 के जून महा में मलका की खाड़ी में वैपारिक मार्क से कई जाजे गुजर रही थी इस दोरान एक SOS संदेश पहुंचा कि जहांज के सभी क्रू मेंबर्स की मौत हो गई नजदीक के जहांज सिगनल का सोर्च पहचानते हुए उसकी तरफ बड़े सबसे नजदीक की मर्चेंट सिप दसिल्वल स्टार सिगनल की तरफ तेजी से पहुंची औरंग मेडान पर आते ही सबी लोग हैरान रह गए देखा तो हर क्रू मेंबर्स की मौत हो गई थी जहांज पर लासें इधर उधर बिखरी पड़ी थी कई लोगों की आखे खुली भी हुई थी और उनके चहरे पर डर साप नज़र आ रहा था यहां तक की जहांज पर सवार एक कुटे की भी मौत हो गई थी बोहल रूम में सवो के नज़्दिक जाने पर क्रू मेंबर्स को बहुत ठन लगने लगी जबकि तापमान 110 डिगरी था हैरान कर देने वाली बात यह थी कि मरने वाले लोगों के सरीर पर किसी तरह की कोई चोट नहीं थी दस सिवल स्टार के क्रू मेंबर्स ने वापस अपनी सिप पर जाने का फैसला लिया इससे पहले ही डेक के नीचे से दुआ निकलने लगा एसस ओरंग मेडान में दमाका होने से पहले ही वे किसी तरह अपनी सिप पर वापस पहुंच गये कुछ लोगों ने इस पूरी गटना को प्राकर्तिक गेसों के बादल बनने का हवाला दिया वहीं अधिकांस लोगों ने इसके पीछ सुपर नेच्चुरल पावर को जिवेदार बताया मिस्टर नमबर टू डेथ वेली केलिफॉर्मिया डेथ वेली के नाम से ख्यात इस जगह पर धेर सारे पत्थर मुझूद हैं इस सुखे मरुस्तल पर अलग-अलग वजन के ये पत्थर बड़े रहसे में ही धंग से मुझूद हैं कुछ पत्थर तो ऐसे लगते हैं जैसे वो कसिते हुए आगे बढ़ रहे हैं उनके पिछे लंबी लकीद मौझूद है यहां के नजारा देखकर आप हैरान हो सकते हैं कि किसी इनसान या जानवर के जरिये इन पत्थरों को शीटने के कोई भी सबूत नजर नहीं आते कुछ लोगों का मानना है कि बोगलिक बदलावे तुफान के कान अथर कुछ इस तरह मौझूद है मिस्टरी नमबर वन नाजका लाइन नाजका रेगिस्तान या दक्सिनी पेरू पेरू में इस तिथि इस रेगिस्तान पर एसी कई आकरती बनी हुई हैं जिसे देखकर आप हैरान हो सकते इन मेंसे कुछ आकरतियां इंसानों, होदों और जानवरों की मारू होते हैं जिसके अलावर एगिस्तान सतय पर सीधी रेखाएं भी दिखाई पड़ती है। ऐसा माना जाता है कि यह रेखाएं 200 इश्वीप पूर्वे से यहां मुझूद है। यह रेखाएं करीब 500 वरक किलोमेटर में फेली हुए है। कोक्टर की मदद से इन्हें साब देखा जा सकता है और इसके वारे में यह भी कहा जाता है कि यहां दूसरे घरों से आयोए योफो उत्रे थे जिसकी चलते सथाय पर इतनी संरचनाई बन गई थी। गैज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू करें और अपना सेजेशन कमेंट बॉक्स में लेख सकते हैं कि आपका वीडियो अच्छी लगी है नहीं।